Hello friends, my name is Pallavi Jaiswal और हमारा नेक्स्ट टॉपिक है synthesis of halothane. Okay, so सबसे पहले halothane क्या होता है, तो ये, ये halothane ये हेलोजेंस ग्रुप रहते हैं पीरियोडिक टेबल के, वहाँ से आता है। तो जो halothane होता है ये हेलोजिनेटेड एनेस्थेटिक होता है, एज ए एनेस्थेटिक यूज़ किया जाता है। ये non irritant, non inflammable volatile liquid होता है। ये ब्रोंकियोडाइलेशन कॉज करवाता है और अस्थमा में यूज़ किया जाता है। अब इस halothane का जो सिंथेसिस है ये दो रूट से किया जाता है। सबसे इसमें पहला रूट है, इसमें क्या करेंगे आप, जो ट्राइक्लोरोइथाइलिन है, ठीक है, ये एस बी एफ थ्री से रिएक्ट करेगा ट्राइक्लोरोइथाइलिन। तो ट्राई कितना, ट्राइक्लोरो मतलब तीन क्लोरीन है, एक दो तीन क्लोरीन, और ये इथेन है, तो ट्राइक्लोरोइथाइलिन और ये एंटीमनी फ्लोराइड, ठीक है, वन थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पर रिएक्ट करवाएँगे तो यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पर क्या है, जो, जो दो सी एल है यहाँ से ये निकल जाएँगे और यहाँ पर ये डबल बॉन्ड है, ये यहाँ से हटेगा और सिंगल बॉन्ड हो जाएगा। तो यहाँ की एक जो, अम, एक मतलब बॉन्ड कम हुआ तो यहाँ पर एक जो पोजीशन है वो खाली हो जाएगी, तो उसकी जगह यहाँ पर फ्लोरीन के तीन है, ठीक है, तो फ्लोरीन का जो एक फ्लोरीन बचेगा, जैसे यहाँ पे तीन फ्लोरीन है तो एक सी एल की जगह एक फ्लोरीन आ गया, एक सी एल की जगह एक फ्लोरीन आ गया, और जो डबल बॉन्ड हमने हटाया तो उसकी जगह पे एक और फ्लोरीन जुड़ गया, तो ये क्या हो जाएगा फिर सिंगल बॉन्ड। तो ये सी और फिर यहाँ पे क्या हो गया, ये एफ के तीन पार्ट जुड़ गए, एफ एफ एफ, ठीक है, और बाकी फिर यहाँ हो जाएगा सी, फिर सिंगल बॉन्ड सी है ना, और ये सी एल इधर अटैच हो जाएगा और एक एच जो एक एच यहाँ का है वो यहीं पे रहेगा और एक एच यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, two chloro one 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 trifluoro ethane इसका नाम है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ब्रोमिनेशन करवाएँगे। ब्रोमिनेशन में क्या होगा, बी आर, दो बी आर है, एक ये और एक ये, ठीक है। तो यहाँ पर ये एच की जगह पे ये एच और एक ये B R, H B R निकला तो ये एच बी आर निकल गया। अब ये वाला जो बी आर है इस एच की जगह पर अटैच हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये एच की जगह पे ये बी आर अटैच हो गया, तो B R C single bond H C L F F F पूरा सेम, तो ये क्या बन गया, halothane. और इसका नाम क्या है, two bromo two chloro one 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 trifluoro ethane. तो इससे के फिर लिखेंगे halothane is synthesized by the trichloroethylene. This trichloroethylene undergoes the reaction with antimony trifluoride. इसकी स्पेलिंग चेकआउट कर लीजिएगा, At the temperature of 130 degree centigrade. When this reaction carried out, then it form new compound 2 chloro 111 trifluoroethane. Now this 2 chloro 111 trifluoroethane undergoes the bromination and new compound form halothane and remove HBr. मतलब जो हमने रिएक्शन में किया है वही इसमें लिखा है एज अ थ्योरी। अब रूट टू, ठीक है, ये भी वही ट्राइक्लोरोइथाइलिन से स्टार्ट होगा, तो ये ट्राइक्लोरोइथाइलिन है। अब यहाँ पर एडिशन रिएक्शन हो गया। एडिशन रिएक्शन मतलब यहाँ पर एच सी एल को हम ऐड करेंगे, ठीक है। तो एच सी एल को ऐड करेंगे तो कैसे करेंगे, जिससे ये दो है तो वही यहाँ पे वापस से डबल बॉन्ड है तो डबल बॉन्ड हटेगा, ठीक है, और इसकी जगह पे ये जो ये वाला सी एल है ये अटैच हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा सिंगल बॉन्ड। तो क्या होगा, ये सी के ऊपर ये सी एल, ये सी एल तो ऐसे के ऐसे है और एक ये सी एल डबल बॉन्ड हटा के यहाँ से जोड़ दिया, ठीक है। तो ये क्या होगा, C L C L C L C single bond C, और ये वाला सी एल इधर कर दिया, एक एच यहाँ पे पहले से ही है और ये वाला जो एच है ये यहाँ पे आ जाएगा, ओके। तो ये क्या हो गया, टेट्राक्लोरोइथेन। अब यहाँ पर हम क्या करवाएंगे, हाइड्रोजन फ्लोराइड के साथ में रिएक्शन करवाएंगे। तो यहाँ पे क्या निकलेगा, एच सी एल निकलेगा, मतलब ये एक दो तीन, तीन सी एल निकल गए, तो यहाँ पे क्या जुड़ जाएगा, तीन फ्लोरीन जुड़ जाएंगे ये वाले, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये जोड़ दिया हमने तीन क्लोरीन की जगह एफ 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 और बाकी पूरा same C single bond H H और ये सी एल, तो यहाँ पे निकल गया थ्री एच सी एल। तो ये क्या बना, two chloro one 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 trifluoro ethane. अब यहाँ पे वापस ब्रोमिनेशन करवाएंगे, वही बी आर बी आर, तो ये एच है तो ये एच बी आर निकला, ये वाला एच और ये वाला बी आर, तो ये एच बी आर निकल गया, तो ये एच की जगह खाली हो गई, तो इसकी जगह पे क्या है, ये दूसरा वाला बी आर जोड़ देंगे, तो ये बी आर जोड़ दिया, बाकी पूरा सेम। तो B R C H C L C F F F पूरा सेम ही है, बस यहाँ पे बी आर कर दिया, तो ये क्या बन गया, halothane. तो इसमें क्या लिखेंगे, route two also started from the synthesis of trichloroethane. This trichloroethylene undergoes the addition reaction in the presence of HCl and it forms tetrachloroethane. Now tetrachloroethane will react with hydrogen fluoride. It remove HCl and it form 2-chloro 111 trifluoroethane. Now 2-chloro 111 trifluoroethane undergoes the bromination reaction. It form halothane and remove HBr. तो ये इसके दो रूट्स हैं। आई थिंक आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.